जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज Current Affairs Today की टॉपिक में हम लोग उपस्थित हुए हैं Sikhs for justice की टॉपिक, जिसे बता दें कि आज 22 फरवरी 2022 में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा Sikhs for justice के ऊपर बैन लगा दिया है। जितने भी मीडिया के स्रोत थे, ऐप थे, वेबसाइट थे, इंटरनेट कनेक्शन की जो भी बातें आ रही थी, उन सभी के ऊपर आज बैन लगा दिया गया है। इसके ऊपर पहले भी 2019 में गृह मंत्रालय ने रोक लगा दी थी, लेकिन कुछ गतिविधियों में किसान आंदोलन, हिजाब आंदोलन के साथ-साथ अभी चुनावी दौर में जो गतिविधियां चल रही थी उनको देखते हुए सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने आज तारीख 22 फरवरी 2022 को बैन कर दिया है, ताकि किसी भी तरह की कोई भी गतिविधियां इस चुनाव दौरान में नहीं हो। तो इसको देखते हुए आइए देखते हैं कि किस टॉपिक में इसमें कौन सी बातें सामने आई थी। अमेरिका में बने Sikhs for justice की शुरुआत की अगर हम बात कर रहे हैं, बहुत अच्छे से जानिए, Sikhs for justice की शुरुआत साल 2007 में हुई थी। इस संगठन का मुख्य रूप से एजेंडा पंजाब में अलग से खालिस्तान बनाने का है। साल 2019 में गृह मंत्रालय द्वारा इस संगठन पर पहले ही रोक लगाई जा चुकी है। तो ये एक ऐसा संगठन है जो पंजाब में अलग से खालिस्तान बनाने की मांग करता है और इसके ऊपर पहले ही 2019 में गृह मंत्रालय द्वारा रोक लगाई जा चुकी है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए जब ये बात आती है तो प्रतिबंधित खालिस्तान संगठन sikh for justice पर भारत सरकार ने एक्शन लिया है और Sikh for justice से जुड़े सभी सोशल मीडिया के अकाउंट को बंद कर दिया गया है। तारीख क्या है? 22 फरवरी 2022 की ये बात है। और खालिस्तान का समर्थन करने वाले बैन आतंकी संगठन sikh for justice को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा Sikhs for justice से जुड़े सभी ऐप्स, वेबसाइट और सोशल मीडिया अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया गया है। ये देखते हुए कि अभी हालिया चुनाव में जो भी मुद्दे आ रहे थे उसमें कहीं ना कहीं ये संगठन अपनी गतिविधियों में भाग ले रहा था। इसके पहले भी जो पिछले साल की गतिविधियां हुई थी, लाल किले पे झंडे फहराने को लेकर के बात हुई थी, या किसान आंदोलन की बात को लेकर के हो, या कर्नाटक के हिजाब आंदोलन को लेकर के बात हो, कहीं ना कहीं Sikhs for justice इससे जुड़ा हुए संगठन से भाग ले रहा था। कहा गया है कि इन चैनल्स के जरिए विधानसभा चुनाव में माहौल बिगाड़ने की कोशिश हुई थी। Sikh for justice का नाम कर्नाटक हिजाब विवाद के दौरान भी हो रहा था। ये कारण बताए जा रहे हैं जिनकी वजह से इस पर विवाद और इसके ऊपर बैन लगाया गया है। Sikh for justice का नाम कर्नाटक हिजाब विवाद के दौरान हो रहे प्रदर्शन के समय भी सामने आया था। खुफिया एजेंसियों ने अलर्ट जारी करते हुए कहा था कि पाकिस्तानी आतंकी खुफिया एजेंसी आईएसआई का खालिस्तानी आतंकी संगठन के जरिए भारत में हिजाब रेफरेंडम के जरिए अराजकता फैलाने की साजिश रच रहा है। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज 22 फरवरी 2022 की अगर हम बात करते हैं तो यहां पे सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने विदेश स्थित Punjab politics TV apps, website और सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद करने का आदेश दिया है, जिसका sikh for justice SFJ एक संगठन गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के तहत गैर कानूनी घोषित किया गया है के साथ घनिष्ठ संबंध बताया जा रहा है। इसी कारण मंत्रालय ने पंजाब politics टीवी के डिजिटल मीडिया स्रोतों को बंद करके आगे बढ़ाने के लिए और आईटी नियमों के तहत आपातकालीन शक्तियों का उपयोग किया है। इस संगठन को बैन करने के पीछे भी कई सारे कारण रहे हैं। पिछले साल लाल किले के ऊपर जो झंडारोहण हुआ था वहां पे भी इनका नाम पहले सामने आया था। अभी कर्नाटक के हिजाब मामले को लेकर भी यहाँ पे ये गतिविधियों में भाग ले रहे थे। पिछले साल से चल रहे किसान आंदोलन में भी इनकी बातें कई बार आई थी। Sikhs for justice का नाम बार बार आता रहा है। इसको लेकर के गृह मंत्रालय ने 2019 में पहले ही बैन कर दिया था और सोशल मीडिया के नेटवर्किंग मार्केट में जब इनका स्रोत आगे बढ़ा तो आज 22 फरवरी 2022 को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पूरे सोशल अकाउंट्स को बैन कर दिया गया है। आज की Current Affairs टॉपिक में यहीं तक। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।